सब बहुत ही बढ़िया होंगे। तो आज की इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं indian contract act में आ, हम लोग देखने वाले हैं voidable contract क्या होते हैं और void contract क्या होते हैं। तो इनकी हम लोग बात करने वाले हैं। दोस्तों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्योंकि आप अक्सर देखोगे कि जो भी लॉ के एग्जाम्स होते हैं उसमें indian contract act से अगर कोई क्वेश्चन आता है तो वो लगभग वॉइडेबल और वॉइड में ही बेस्ड होता है। आप देख लीजिएगा वॉइड और वॉइडेबल में ही बेस्ड होता है। तो अगर आपको वॉइड और वॉइडेबल का बीच का डिफरेंस नहीं पता है तो आप उसको सही से इंटरप्रेट नहीं कर पाओगे। तो इसी वीडियो में हम लोग इस बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो difference between void contracts and voidable contract जो कि हमारा टॉपिक है आज का। तो देखिए सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करने से पहले ये चीज़ देख लेते हैं कि सबसे पहले हमारे पास क्या होता है। सबसे पहले कोई अगर contract बनने से पहले सबसे पहला होता है जो वो होता है ऑफर। जब कोई ऑफर देता है, यानी कि किसी ने अगर आपको ऑफर दिया कि क्या आप ये मोबाइल बेच रहे हैं, तो वो उसने ऑफर दिया है। अब आपने बोला हाँ बेच रहे हैं, तो आपने क्या कर दी, एक्सेप्टेंस दे दी अपनी, ठीक है। अब जब ऑफर एक्सेप्टेंस बन जाती है तो वो क्या हो जाता है, एक तरीके का एग्रीमेंट हो जाता है। आपने बोला मैं खरीद रहा हूँ, उन्होंने बोला मैं बेच रहा हूँ, तो एक्सेप्टेंस हो गई, तो वो बन गया अपना एग्रीमेंट। अच्छा, अभी इसी के पहले मैंने इसी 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 टॉपिक के पहले हम लोग ने जो बात करी है वो हम लोग ने बात करी थी all contracts are, all agreements are contract but not necessary all contracts are agreement. इस पर हम लोग ने बात करी थी, उसमें हमने आपको बताया था कि सिर्फ इन्फोर्सेबिलिटी का ही डिफरेंस हो जाता है उस केस के अंदर, तो वो आप वीडियो भी देख सकते हो। तो एग्रीमेंट में अगर जब इन्फोर्स, मतलब अगर एग्रीमेंट में जब इन्फोर्सेबिलिटी जुड़ जाती है तो वो हमारा क्या हो जाता है, contract हो जाता है। तो मतलब क्या है, मतलब अगर इन्फोर्सेबिलिटी नहीं जुड़ी है तो वो अभी contract नहीं हो सकता है, क्योंकि इन्फोर्सेबिलिटी का क्या मतलब होता है कि एस मतलब इन्फोर्सेबिलिटी आपको एक लॉ का दर्जा देती है कि आप लोग ने जो भी बीच में contract किया है वो लीगल है। मतलब ये आप अभी आप अगर एग्रीमेंट कर रहे हो कि मैं आपको ड्रग्स बेचूंगा और आप मेरे को पैसा दो, आप क्या ये सौ ग्राम ड्रग्स खरीदोगे? तो सामने वाला बोलेगा कि हाँ मैं खरीदूंगा। तो ये तरीके से एक्सेप्ट हो गया, एक्सेप्ट हो गया तो फिर अभी क्या होगा, तो ये एग्रीमेंट बन गया है। लेकिन क्या ये इसको जा करके आपको अगर कल को पैसे नहीं देते हैं आपको उसके बदले, तो क्या आप जा करके केस कर सकते हो? नहीं कर सकते, क्योंकि लीगली लीगैलिटी नहीं है। तो इन्फोर्सेबिलिटी का सिंपली सा मतलब होता है कि लीगैलिटी आनी चाहिए आपके पास। तो इन्फोर्सेबिलिटी क्या करता है, आपको राइट देता है कि आप उसको स्यू भी कर सकते हो अगर उस, अगर दोनों पार्टीज में से कोई भी अपनी परफॉर्मेंस को परफॉर्म नहीं करता है तो। तो इन्फोर्सेबिलिटी जुड़ गई, अब बन गया ये हमारा contract. तो contract अगर बना हुआ है तो आप समझ लीजिए इन्फोर्सेबिलिटी भी उसमें है, एग्रीमेंट भी है, एक्सेप्टेंस भी है, ऑफर भी है, ठीक है। तो अब हम लोग आते हैं सीधा डायरेक्ट। तो अभी हम लोग सीधा डिफरेंस में, डिफरेंस की बात करते हैं, बाद में इसका पूरा हम लोग बीच में समझते समझते एग्जाम्पल के थ्रू भी समझ लेंगे पूरी तरीके से। तो पहले हम लोग देखते हैं void contract क्या होता है। तो void contract क्या होता है, contract which ceases to be enforceable by law becomes void when it ceases to be enforceable. देखिए इसमें बोला हुआ void contract, आप समझ रहे हो, void contract बोलना मतलब ये contract बन चुका, मतलब एग्रीमेंट में इन्फोर्सेबिलिटी जुड़ चुकी थी, contract बन चुका था। फिर क्या हो गया, फिर ये वॉइड हो गया। तो अब ऐसे कौन कौन से केस हो सकते हैं, अभी इसके हम लोग जाकर के इसमें केस भी देखेंगे। लेकिन अभी आपको क्या समझना है कि void contract क्या है, जो कि बढ़िया मतलब अच्छे से फॉलो होने वाला था, एग्जीक्यूट होने वाला था, contract बन चुका था, लेकिन कुछ सर्कमस्टांसेस की वजह से वो अब वॉइड हो चुका contract, मतलब आप उसको आप जो है एग्जीक्यूट नहीं करा सकते हो, तो वो अब क्या हो गया, void contract हो गया। ठीक है, अभी इसको हम एग्जांपल के थ्रू समझ लेंगे कि ऐसे कौन-कौन से केस है जहाँ पर वॉइड होता है, तो बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। अब बात करते हैं दूसरे तरफ की वॉइडेबल की। Contract which is enforceable by law at the option of one or more part the parties thereto, but not at the option of the others or other. Thus it is it thus it is enforceable at the option of the aggrieved party. तो voidable contract का क्या मतलब होता है कि इसमें एक पार्टी की तरफ से इन्फोर्सेबल होता है केस और दूसरी पार्टी की तरफ से इन्फोर्सेबल नहीं होता। बोलो, आप बोलोगे सर ये क्या चीज़ है, एक तरफ से होता है एक तरफ से नहीं होता है। ये अगर contract बन रहा है तो जाहिर सी बात है दोनों तरफ से इन्फोर्सेबिलिटी होगी। तो अच्छा ठीक है, मैं आपकी बात मान लेता हूँ कि वो तो आपने बिल्कुल सही बोला, लेकिन आप ये सोचिए कि अगर कोई आपको मिस इंटरप्रेट कर रहा है, मतलब आपके साथ कोई फ्रॉड करना चाहता है, ठीक है, आप तो सही हो, आप तो अपने हिसाब से बोल रहे हो कि हाँ इसने बोला कि मैं कार बेचना चाहता हूँ और आपने भी लिया कि हाँ ये कार बेचना चाहता है, इसने स्पेसिफाई भी कर दिया कि हाँ मैं आई टेन बेच रहा हूँ, उसने बोला हाँ मैं आई टेन खरीदने को तैयार हूँ, लेकिन कल को वो आल्टो बेचने लगे आपको, तो अब तो उसने नहीं फ्रॉड किया ना। तो अभी आप लोगों ने जो एग्रीमेंट किया, जो आपने ऑफर दिया, एक्सेप्टेंस हुई, एग्रीमेंट बना, फिर उसमें इन्फोर्सेबिलिटी भी जुड़ गई क्योंकि दोनों ने एक्सेप्ट किया और लीगल चीज़ है तो वो अपना contract भी बन गया। लेकिन जब आप लेने की बारी है तब पता चला कि ये तो जो है फ्रॉड हो रहा है। तो अभी क्या है कि अब आप क्या कर सकते हो, आपके पास राइट है कि या तो आप एक काम करो कि आप आ, मतलब एक्सेप्ट कर लो कि चलो ठीक है एक काम करो, अ, चलो ठीक है आई टेन है, चलो आल्टो दे रहा हो ना, चलो मैं आल्टो ले लेता हूँ। तो अब ये राइट किसके पास है, आपके पास है। या तो आप उसको केस कर सकते हो कि इसने हमसे आई टेन का वादा किया था बेचने के लिए, अब ये हमको ऑल्टो बेच रहा है। तो ये राइट किसके पास है, अग्रीव्ड पार्टी। अग्रीव्ड पार्टी कौन सी होती है, अग्रीव्ड पार्टी का मतलब होता है जो पार्टी के साथ अत्याचार हो रहा हो, जो सफ़र कर रही हो उसके साथ ही, उसी को हम लोग बोलते हैं अग्रीव्ड पार्टी। तो ये अब आप पे डिपेंड करता है कि आप अगर आप बोलते हो कि हाँ चलो ठीक है मैं आल्टो रख लेता हूँ, तो आपने क्या किया, voidable contract को भी एग्जीक्यूट करा दिया। ये आप टोटली आप पे निर्भर है। देखिए फिर से पढ़िए, Contract which is enforceable by law at the option of one or more the parties thereto but not at the option of other or others. ठीक है, अभी दो लोगों के बीच में हुआ है तो अदर की बात कर लेंगे, कई लोगों के बीच में होगा तो अदर्स की बात हो जाएगी, सिर्फ एस का डिफरेंस हो जाएगा। ठीक है, तो इसमें इतना कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। तो अभी यहाँ दो लोगों की बात करें तो हम लोग अदर की बात कर लेते हैं। ठीक है, यहाँ पर अदर की बात हो रही है, यहाँ पर वन की बात हो रही है। ओके, तो अभी आप समझ लो। ठीक है, तो अभी आपको मोटा मोटा समझ में आ गया होगा, अभी एग्जाम्पल से और क्लियर कर लेंगे। फिर हम लोग देखते हैं क्या डिफरेंस आता है। The contract is valid but subsequently becomes invalid due to some reason. तो अभी ये क्या बोल रहा है कि void contract is valid but subsequently becomes valid due, हाँ जैसे कि मैंने आपको बताया था कि void contract मतलब contract बोल रहे हैं, void contract शब्द आ रहा है, मतलब ये सब कुछ तो सही था लेकिन बाद में जाकर के कुछ ऐसी सर्कमस्टांसेस हुए जिससे वॉइड हो गया। तो इसीलिए लिखा हुआ है कि ये तो वैलिड होता है, स्टार्टिंग में तो वैलिड होता है लेकिन बाद में subsequently becomes invalid due to some reason की वजह से वॉइड हो जाता है।
उसके बाद हम लोग यहाँ वॉइडेबल में देखते हैं तो contract is valid, contract valid होता है, हाँ वो तो बात है, सही में भी दिया हुआ है। Until the party whose consent is not free does not revoke its, मतलब जैसे मैंने बताया था कि अभी आप अगर, अ, बोल देते हो कि इसने मेरे साथ फ्रॉड किया तो वॉइडेबल हो जाएगा, नहीं किया तो फिर वो वैलिड हो जाएगा। Totally depend upon the aggrieved party. उसके बाद हम लोग बात करते हैं सब्सिक्वेंटली इलीगलिटी और impossibility of any act which is to performed in the future. Subsequently illegality और इम्पॉसिबिलिटी मतलब void contract के क्या कारण हो सकते हैं, या तो इलीगलिटी परफॉर्म हो रही है और या फिर इम्पॉसिबल हो गया उसको पूरा करना। इलीगलिटी मतलब इन द सेंस क्या हो गई कि कुछ भी उसने फॉल्स रिप्रेजेंटेशन दे दी है, और इम्पॉसिबिलिटी का मतलब क्या हो गया कि हो सकता है जो सब्जेक्ट मैटर पे contract हो रहा था वो चीज़ ही ख़त्म हो गई हो। जैसे बाई चांस आपने बात की थी कि आई टेन की कार खरीदनी बेचनी है, लेकिन आई टेन की कार जो है अर्थक्वेक के चलते वो जो है बेकार हो गई, तो अब तो वो वॉइड हो गया ना contract, इसमें तो आप कोई केस कर ही नहीं सकता है, तो ये हो गया, ठीक है। If the consent of the parties is not dependent, अब यहाँ पर कंसेंट की बात हो रही है, कंसेंट क्या, if the consent of the parties is not dependent, तो ये हमारा कंसेंट ना डिपेंडेंट होने की वजह से भी हो सकता है। Control right to party not available. अब void contract में क्या होता है कि जो पार्टी में पार्टी के पास जो राइट होता है वो अवेलेबल नहीं होता है, पार्टी के पास जो राइट होता है वो अवेलेबल नहीं होता है। क्यों राइट अवेलेबल नहीं होता है? क्योंकि वॉइड हो गया ना contract, contract void हो गया। देखो वॉइडेबल में एक व्यक्ति की वजह से वॉइड भी हो, वॉइड भी हो सकता है और उसको आप वैलिड भी परफॉर्म कर सकते हो, समझ रहे हो। लेकिन जब void contract होता है उसमें ऐसा नहीं होता है। तो void contract में क्या होता है कि पार्टी के पास राइट होता है, मतलब पार्टी के पास राइट नहीं होता है कि उसको जो है right to party not available, मतलब पार्टी के पास राइट नहीं होता है कि आप उसको परफॉर्म कर सको किसी भी तरीके से, कोई भी राइट नहीं कि आप उसको परफॉर्म कर सको या फिर आप किसी को पे केस कर सको, ऐसा कुछ भी आप void contract के अंदर नहीं कर सकते। अभी एग्जांपल में हम लोग इसको बिल्कुल फुल कर समझ लेंगे। यस बट अगर वॉइडेबल में क्या है कि हाँ आप कर सकते हो केस, जैसे मैंने आपको बताया था कि अगर आप चाहो तो आल्टो को कार को रख लो और आप चाहो तो उन पर केस कर दो, कर सकते हो, इसीलिए लिखा है yes but only to the aggrieved party. लेकिन कौन कर सकता है? सिर्फ अग्रीव पार्टी। अब ये नहीं कि बेचने वाला कर देगा, उसने तो फ्रॉड किया ना, आई टेन बता करके आल्टो दिखा रहा है, तो वो कैसे केस कर सकता है कि मतलब वो कैसे केस कर सकता है, है ना। तो खड़ी अग्रीव पार्टी जो है वो कर सकती है। लास्ट हमारा जो डिफरेंस है वो है damage not given by any party to another party for the non performance but the any benefit received by any party must be restored back. क्या मतलब है सर इसका? देखो void contract का मतलब क्या, आप दोनों केस नहीं कर सकते हो क्योंकि आप दोनों के हाथ में है ही नहीं जो मतलब contract जो वॉइड हो गया, क्योंकि वो contract बनाता है तो मतलब एक्चुअली में वो सही था, लेकिन आप लोगों के भी हाथ में है नहीं कि उसको आप जो है वॉइड करा सको। तो, तो मतलब आप ना तो केस कर सकते हो ना तो किसी से डैमेजेस क्लेम कर सकते हो। लेकिन अगर आपने उस contract को लेकर के कोई एडवांस पेमेंट करी थी या फिर आपने कोई सर्विसेज दी थी, उसको आप रिस्टोर कर सकते हो।
वॉइडेबल में क्या damages can be claim by the aggrieved party. Aggrieved party, अच्छा वॉइडेबल में क्या है कि उसने वाई आइटन के नाम से दस बीस हज़ार रुपये एडवांस दे दिए थे, तो अब क्या उसके पास राइट है, वो पैसा वसूल कर सकता है, ठीक है। तो अभी ये होता है। अब हम लोग सीधा एग्जाम्पल में आते हैं। अब यहाँ पर एक एग्जाम्पल है, A promise B to sell his horse after one month to B for rupees fifty thousand. A ने बी को प्रॉमिस किया कि वो आपको घोड़ा बेचेगा, किसको, बी को, पचास हज़ार रुपये का। Before the completion of one month the horse died. अब एक महीना ख़त्म होने से पहले ही घोड़ा मर गया। तो अब आप सिर्फ इतनी सी लाइन पढ़ के बताइए किसकी गलती, ए की गलती किसमें बी की गलती है। मतलब ए ने बी से प्रॉमिस किया कि हम बी को घोड़ा बेचेंगे पचास हज़ार रुपये का, लेकिन जब तक कि एक महीना होता है, इसमें लिखा हुआ आफ्टर वन मंथ, एक महीने के बाद बेचने की बात हुई थी, लेकिन वन मंथ के पहले ही क्या हो गया कि घोड़ा जो है ख़त्म हो गया। तो अब इसमें किसकी गलती है? आप बोलोगे सर इसमें किसी की गलती नहीं, घोड़ा तो मतलब ख़त्म होना तो नेचर प्रोसेस है ना, ये नेचुरल प्रोसेस है, तो उसमें किसकी गलती हो सकती है, ठीक है। उसके आगे बढ़ते हैं। Now the contract becomes void as the contract can not be performed. अब इसी से हमको समझ में आ रहा है क्योंकि घोड़ा ख़त्म हो गया तो परफॉर्मेंस कैसी हो सकती है। आप क्या कर सकते हो, आप कुछ कर सकते हो क्या? contract हो गया था, सब कुछ हो गया था, लेकिन जब जो सब्जेक्ट मैटर था वही ख़त्म हो गया है, तो जब सब्जेक्ट मैटर ही डिस्ट्रॉय हो गया तो contract वॉइड हो गया। वॉइड देखो, वॉइड का मतलब होता है contract वॉइड हो गया है, मतलब सुपरवेनिंग पॉसिबिलिटी की वजह से या कोई भी अलग सरकमस्टांसेस की वजह से वॉइड हो चुका है, ठीक है। तो उसको आप लोग, आप में से कोई भी लोग उसको पूरा नहीं कर सकते हो। लेकिन जहाँ पर इलीगल कोई चीज़ आ जाती है या फिर कुछ हाइड किया जाता है या कुछ मिसरिप्रेजेंट किया जाता है, वहाँ पर वो वॉइड नहीं कहलाएगा, उसको फिर वॉइडेबल में ले आएंगे हम लोग, समझ रहे हो। अभी अगर मान लो कि यहाँ पर घोड़ा ख़त्म ही ना हुआ हो और जो, जो ए है वो घोड़े को झूठे, जो दूसरा घोड़ा ख़त्म हुआ उसको बता दे कि वो घोड़ा ख़त्म हुआ, तो इसने यहाँ पर फ्रॉड किया है, तो अब ये बी के ऊपर है, अब बी इस पर केस कर सकता है और डैमेजेस भी क्लेम कर सकता है अगर उसने कुछ उस पर मतलब जो है या तो कंपल कर सकता है कि आप घोड़ा बेचो ही बेचो वो वाला जो जिस पे वादा हुआ है, और या फिर कुछ डैमेजेस भी ले सकता है जो उसने टाइम वेस्ट वगैरह जो भी किया होगा। तो इस वजह से वॉइड और वॉइडेबल का सिर्फ इतना सा डिफरेंट है। इलीगलिटी का ऑप्शन आ जाता है, जहाँ पर फॉल्स रिप्रेजेंटेशन, मिसरिप्रेजेंटेशन या इलीगल फॉर्म कुछ हुआ है तो वहाँ पर voidable contract, और जहाँ पर सब्जेक्ट मैटर ही ख़त्म हो गया है तो वो void contract हो गया। अब इसके आगे हम लोग पढ़ लेते हैं इम्पॉसिबिलिटी। अब इसमें so there is an impossibility of performance of the contract, this type of contract is known as void contract, ठीक है। अब हम तो हम लोग आते हैं अपने नेक्स्ट एग्जांपल की तरफ, जहां बोलता है X is to Y that he could sell his new bungalow to him at a nominal price, otherwise he will damage his property and Y enter into a contract due to fear. In this situation the contract voidable as the consent of Y is. ठीक है, तो इसमें क्या हो रहा है कि एक्स कह रहा है वाई से कि आपको क्या करना है, that he should sell his new bungalow to him. वो एक्स से, एक्स वाई से बोल रहा है कि वाई जो तुम्हारा नया बंगला है वो मेरे को बेच दो, किसमें बेच दो, नॉमिनल प्राइस में बेच दो, और नहीं बेचोगे तो मैं तुम्हारी प्रॉपर्टी को डैमेज करूँगा। मतलब क्या हो रहा है, जैसे कि एक्स कह रहा है वाई से कि आपको क्या करना है, अपना बंगला बेचना। आप कह रहे हो तो ठीक है, तो इसमें तो सर मतलब जो है इसमें गलत क्या बोल रहे हैं, इसमें देखो गलत क्या है कि इसमें देखो लिखा हुआ वर्ड लिखा हुआ नॉमिनल प्राइस। नॉमिनल प्राइस का क्या मतलब होता है कि जो बंगलो एक करोड़ का है वो इनको दस लाख में चाहिए, समझ रहे हो आप, ये हो रहा है। तो अब अगर वाई का बंगलो एक करोड़ का है तो वो दस लाख में क्यों बेचेगा? लेकिन अब क्यों बेचेगा? क्योंकि उसने धमकी दे दी एक्स ने कि अगर नहीं बेचोगे तो हम आपकी प्रॉपर्टी को हार्म करेंगे, आपकी प्रॉपर्टी को मैं डैमेज कर दूंगा। तो उस फियर में आकर के उसने बेच दिया, क्या कहते हैं, अपना बंगलो। लेकिन अभी आप यहाँ बताओ, यहाँ क्या कंसेंट फ्री है क्या वाई की? नहीं फंड है, उसको तो फियर में आकर के बेचना पड़ा ना। जैसे देखो यहाँ पर वर्ड लिखा हुआ है due to he due to fear, contract due to fear. तो इसीलिए तो मतलब फियर में आकर उसने बेचा, अगर फियर ना होता तो वो ना बेचता। तो इसीलिए इसमें क्या होगा कि ये contract हमारा वॉइडेबल हो जाएगा। अब वाई चाहे तो दस लाख रुपए रख करके इस contract को वैलिड कर दे कि चलो अच्छा ठीक है यार, इतना पैसा कमाया है, क्या दिक्कत है, नब्बे लाख का तो नुकसान है, उसने रख लिया ऐसा सोच करके। तो उसने क्या किया है, जो contract पे आप केस कर सकते थे उसको भी आपने वैलिड कर दिया। लेकिन अगर वो चाहे तो केस कर सकता है कि देखिए जज साहब इन्होंने जो है मेरे साथ धोखाधड़ी करी है और इन्होंने ज़बरदस्ती हमसे मकान अपना मेरा खरीदवा लिया, अब आप ही बताइए एक करोड़ का मकान कोई दस लाख का बेचता है क्या? तो कोर्ट उस केस में उनको वापस मकान दिलवा देंगे और जो डैमेजेस होगा वो भी क्लेम करवाएंगे।